मैं बस ये कहना चाह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी के नेता संबित पात्रा जी अभी अपनी झारखंड के जो नतीजे आए उस पर विशेष टिप्पणी देते हुए आंकड़े समझा रहे थे कि बस हम तो इतना वोट शेयर ले आए इसलिए ये हार हार नहीं है। मैं ये बताना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री खुद अपनी विधानसभा क्षेत्र से एक निर्दलीय प्रत्याशी के सामने चुनाव हार गए।
नहीं, मैंने तो नहीं कहा हार हार नहीं है। बिल्कुल नहीं कहा कि हार हार नहीं है।
ये बताई जाती है कि झारखंड की जनता ने कितनी बुरी तरीके से बीजेपी को नकारा। मैं आपको एक आंकड़ा और देना चाहूँगा। मार्च 2018 में, यानी कि आज से लगभग डेढ़ साल पहले, भारत देश के 75 प्रतिशत क्षेत्रफल पे भारतीय जनता पार्टी का राज था। आज दिसंबर 2019 में मात्र 35 प्रतिशत क्षेत्रफल में भाजपा का राज है। 75 प्रतिशत से घटकर 35 प्रतिशत क्षेत्रफल पे बीजेपी आ गई। इसे कहते हैं कि इनके पाखंड और इनके घमंड पर जो झारखंड हुआ है, ये बीजेपी को समझना पड़ेगा।
राघव जी वो इकहत्तर प्रतिशत था। हाँ राघव जी वो इकहत्तर प्रतिशत था।
और इसी घमंड पे अगर चलती जाएगी भारतीय जनता पार्टी, जनता इस घमंड को समझती है, जनता ऐसी बीजेपी का साथ कतई नहीं देगी।
कल से उसका विश्लेषण चल रहा है। मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ। चड्डा जी चड्डा जी
आ, मुझे दस सेकंड के लिए आना पड़ेगा रोहित।
चड्डा जी, आप झारखंड में कितनी सीटों पर चुनाव लड़े थे?
जी बताएँ।
आम आदमी पार्टी ने उम्मीदवार उतारे थे कि नहीं झारखंड में अपने?
जी। नहीं, हम नहीं लड़े थे।
आप नहीं लड़े थे। मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में?
हमने झारखंड का चुनाव नहीं लड़ा। देखिए, कई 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 राज्यों में आम आदमी पार्टी संगठन बनाने के लिए कुछ सीटों पर संगठन विस्तार के लिए चुनाव लड़ती है। हम वहाँ कोई सत्ताधारी दल थोड़ी है।
अच्छा आप चुनाव जीतने के लिए नहीं लड़ते वहाँ?
सत्ताधारी दल हम दिल्ली में हैं, मुख्य विपक्ष की भूमिका हम पंजाब में निभा रहे हैं।
दफ्तर खोलने के लिए लड़ते हैं केवल।
भारत देश के इतिहास में, भारत देश के इतिहास में सबसे तेजी से बढ़ने वाली पार्टी आम आदमी पार्टी है, जो अपने छह साल के जन्म होने के छह साल के बाद में दो बार दिल्ली में सरकार बनाई, पंजाब के अंदर मुख्य विपक्ष की भूमिका निभाई।
राघव जी, उस पे तो आपका क्रेडिट कोई छीन ही नहीं सकता कि भारत देश के इतिहास में सत्तर में से सड़सठ सीट कोई पार्टी नहीं लाई है।
जनता हमारा साथ देती है। हम घमंड और पाखंड से चुनाव नहीं लड़ते
रोहित जी
इसमें आपका
रोहित जी,
मुझे थोड़े सेकंड्स
क्रेडिट कोई नहीं छीन
हम घमंड
का टाइम दीजिए आप।
रहा, लेकिन मसला इस बात का है,
और पाखंड के भरोसे चुनाव नहीं लड़ते। और मुझे जवाब देने के लिए संबित पात्रा जी, संबित पात्रा जी है ना, संबित पात्रा जी बोले मुझे जवाब दें।
मैं सवाल पूछ रहा हूँ, मैं आपको जवाब नहीं दे रहा हूँ, आपको सवाल पूछ रहा हूँ।
मैं संबित पात्रा जी के जवाब का इंतजार कर रहा हूं।
चड्डा जी, मैं तो केवल आपको सवाल पूछ रहा हूँ, इतना बुरा क्यों मान रहे हैं आप? मतलब अगर आपसे कोई सवाल पूछ दे तो भी आपको बुरा लग जाएगा।
जी
मैं तो तारीफ़ ही कर रहा हूँ आपकी कि आपका क्रेडिट कोई नहीं छीन सकता कि आप सत्तर में से सड़सठ सीटें लाए।
पूछिए। नहीं नहीं पूछिए, ना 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 पूछिए पूछिए, बिल्कुल पूछिए,
लेकिन जब आप ये कह रहे हैं कि बड़ी पार्टी सिमट रही है तो मैं तो यही पूछ रहा हूँ कि आपकी पार्टी कितनी फैली?
स्वागत है।
आपने इतने राज्यों में चुनाव लड़ा, आपने क्या जीता? सिंपल सा सवाल था, उसमें इतना आहत होने की बात ही नहीं है कोई। उनकी तो बड़ी पार्टी है, उनको
हाँ, तो हम तो
रोहित जी मुझे थोड़े सेकंड्स
घमंडो समझ में
हम दो बार दिल्ली में,
का टाइम दीजिए।
आता है।
जब से हमारा जन्म हुआ रोहित भाई, दो बार हमने दिल्ली में चुनाव लड़ा और दोनों बार दिल्ली में सरकार।
आप तो आम आदमी की पार्टी है, आप भी घमंड हो जाएँगे तो फिर कैसे चलेगा?
ना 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 ना, मैं तो जवाब दे रहा हूं आपको। मैं तो बता रहा हूं कि जब से हमारा जन्म हुआ हमने दो बार दिल्ली में विधानसभा चुनाव लड़ा, दोनों बार दिल्ली में सरकार बनाई। पंजाब में एक बार विधानसभा चुनाव लड़ा और अकाली दल को खदेड़कर मुख्य विपक्ष की भूमिका निभाई। पहले लोकसभा चुनाव में चार सीटें लाए। मैं तो यह बताना चाहूंगा कि जब भारतीय जनता पार्टी का जन्म हुआ था उनके पास जनसंघ का पूरा ढांचा था, पूरा इतिहास था।
ओहो रोहित जी
उसके बावजूद भी भाजपा को दस साल लगे थे अपना पहला राज्य जीतने में, छह साल लगे थे
रोहित जी मुझे भी लौट रहे हैं।
चलिए।
दो सांसद बनाने में। तो अगर आप भारतीय जनता पार्टी से भी आम आदमी पार्टी के ग्रोथ का कंपैरिजन करें तो हम सबसे ज्यादा बढ़त से बढ़ने वाली पार्टी है, क्योंकि
रोहित जी
ठीक है, नहीं नहीं भाई, उस उस पर तो कोई आपत्ति नहीं कर रहा ना राघव जी।
जनता के प्यार और आशीर्वाद के बलबूते, ना कि घमंड और पाखंड के भरोसे आम आदमी पार्टी चलती है, जैसे भाजपा चलती है।
उस चीज़ को लेके, उस चीज़ को लेके आपको बार बार अंडरलाइन करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उस पर तो कोई बहस ही नहीं कर रहा कि आपकी पार्टी सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली पार्टी थी कि नहीं थी। उसको तो सबने स्वीकार कर लिया है। सत्तर में से सड़सठ सीटें आप लेकर आए, सबने मान लिया उस चीज़ को। लेकिन अब मसला, एक सेकंड संबित जी, आप बेचैन हो रहे हैं, मैं समझ सकता हूँ। लेकिन आप ही के सहयोगी है ना राजीव रंजन, अगर उनकी कुछ चीज़ों पर है आशंका, सर संबित जी, अब मैं क्या कर सकता हूँ?
नहीं नहीं मुझसे बहुत सारे सवाल हो गए मुझे 20 सेकंड दे दीजिए बीच में।
आपके सहयोगी भी जो सवाल पूछ रहे हैं वो आप ही की तरफ़ हैं, जबकि आपके सहयोगियों को आज आपको डिफेंड कर रहा होना चाहिए था।
दो तीन लोग पूछ लेते हैं सवाल तो उसको 20-20 सेकंड बीच में दे दिया। नहीं नहीं प्रियंका नहीं प्रियंका जी और राघव जी हमारे सहयोगी नहीं है फॉर your information sir.
होना तो यह चाहिए था सर कि इधर से वाजपेयी जी, उधर से राजीव रंजन जी राघव चड्ढा को पकड़ लेते कि भाई आप कैसे बोल रहे हैं, लेकिन आपके सहयोगी पहले आप ही से आशंकित हैं।
Priyanka ना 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 प्रियंका जी और राघव जी हमारे सहयोगी नहीं है। कोई बात नहीं मैं अकेले नहीं नहीं मैं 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 पकड़ सकता हूँ।
राघव चड्ढा से तो वो बाद में पूछेंगे, पहले आपसे पूछ लेना चाहते हैं, जिस पे आप हाँ या ना में जवाब नहीं दे रहे।
ना ना मैं पकड़ सकता हूँ। आप चिंता नहीं आप चिंता ना करिए मैं राघव चड्डा को और प्रियंका जी दोनों को ही पकड़ लूँगा आप चिंता ना करिए मैं पकड़ लूँगा मैं पकड़ लूँगा।
हाँ बिल्कुल दीजिएगा सर, बिल्कुल दीजिएगा बिल्कुल दीजिएगा, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उसके पहले एक सवाल राजीव रंजन से लेने दीजिए, छोटा सा।
आप मुझे सिर्फ़ बीस सेकंड दीजिए मैं पकड़ता हूँ पहले। बीस सेकंड दीजिए।
राजीव रंजन जी, आपने सुना संबित पात्रा जी ने कहा हम हाँ या ना में जवाब नहीं दे सकते, एनआरसी हो रहा है कि नहीं हो रहा।
जी। जी।
प्रधानमंत्री ने जो कहा उसका मतलब भी आप निकाल लीजिए, अमित शाह जी ने जो संसद में कहा था उसका मतलब भी आप खुद निकालिए, हम साफ़ नहीं करेंगे। आपको मतलब निकल के भी कंफ्यूजन रहता है तो रहे।
मुझे ऐसा लगता है कि सबसे आखिर में देखिए, सबसे आखिर में करोड़ों लोगों की जो उम्मीद है और आदर्श जिन्हें देश मानता है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। नरेंद्र मोदी जी ने कहा है एनआरसी का कोई प्रस्ताव अभी नहीं है सामने, 2014 के बाद इस पर कोई काम नहीं हुआ है। और एक सवाल जिसका जवाब वो हाँ और ना में नहीं दे रहे हैं, मैं काल्पनिक परिस्थिति होने के बाद भी आपको कह रहा हूं एनआरसी बिहार में लागू नहीं होगा।
लीजिए,
तो आपके सवालों का जवाब है हाँ और ना की बगैर प्रतीक्षा किए हुए मैं आपको कह रहा हूं कि देश के हित में एनआरसी नहीं है।
आप बोलिए संबित पात्रा, ये गठबंधन है और ये सहयोगी हैं आपके।
और जी हाँ।
आप बोलिए संबित जी, आप दीजिए जवाब।
हाँ मैं बता रहा हूँ।
ममता बनर्जी को तो आप तुरंत कह देते हैं देशद्रोही है, नक्सली है, इनको क्या कहिएगा?
देखिए सुनिए सुनिए आराम से। रोहित जी सुनिए हाँ, सुनिए रोहित जी रोहित जी सुनिए। रोहित जी मैं एक पार्टी का प्रवक्ता हूँ। अगर हमारी घटक दल में किसी प्रकार का कंफ्यूजन है उनको किसी प्रकार का डाउट है हमसे किसी प्रकार का एग्रीएंस नहीं है तो मैं आज तक के Debate में लड़ने वाला नहीं हूँ। वो हमारे बड़े नेता डील करेंगे ना। जब समय आएगा तो बातचीत करेंगे। आपको क्या लगता है मैं पाँच बजे के Debate में आके जेडीयू के साथ आपके Debate पे लड़ूँगा? बिल्कुल नहीं लड़ूँगा।